हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान की महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न देखने वाले हैं। आज की वीडियो में हम 16 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में ये सभी प्रश्न कई बार रिपीट हो चुका है। आपको उन्हीं सभी प्रश्नों को कराएंगे जो आपके पिछले साल के पेपरों में कई बार रिपीट हो चुका है। इसमें हम भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान एवं जीव विज्ञान के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे। ये आपके 29 फरवरी को होने वाले बोर्ड एग्जाम में 100% आने वाले सभी सवाल हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें। आपके सामने पहला नंबर का सवाल है। देखिए क्या है आपका सवाल कि समान नेत्र का दूर बिंदु, देखिए आप शब्द पढ़िएगा, दूर बिंदु होता है। ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए, 25 सेंटीमीटर होगा, 50 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर या अनंत होगा। तो समान नेत्र का जो दूर बिंदु होता है वो होता है आपका अनंत। इस प्रश्न का तो सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सही होगा, ठीक है। इसके अलावा आप याद रखिएगा कि समान नेत्र का निकट बिंदु, ये प्रश्न भी पूछता है, निकट बिंदु, ठीक है। निकट बिंदु कितना होता है तो याद रखिएगा, निकट बिंदु आप साथ में याद रखिए 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर। तो समान नेत्र का निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर और समान नेत्र का जो दूर बिंदु होता है कितना होता है, अनंत होता है, ठीक है। दोनों प्रश्नों को आप क्लियर कर लीजिए यहीं पे। अगला प्रश्न देखिए, दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब बनता है। आपको यहाँ पे बताना है कि दूरदृष्टि दोष से यदि कोई व्यक्ति पीड़ित है तो उसमें जो प्रतिबिंब है कहाँ पे बनता है, ठीक है। ऑप्शन है रेटिना पे बनेगा, रेटिना के आगे बनेगा, रेटिना के पीछे बनेगा या कहीं भी नहीं बनेगा, ठीक है। तो दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब जो बनता है रेटिना के पीछे बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा। इसके अलावा आप याद रखिएगा, आपका जो रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है समान नेत्र, यानी आपका नेत्र जो है स्वस्थ है, स्वस्थ यदि नेत्र है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है, रेटिना पर बनता है, ठीक है। और यदि आपका दूर दृष्टि दोष है तो रेटिना के पीछे प्रतिबिंब बनता है और निकट दृष्टि दोष रहेगा, ठीक है, निकट, निकट दृष्टि, निकट दृष्टि दोष रहेगा, ठीक है, निकट दृष्टि दोष रहेगा तो प्रतिबिंब जो बनता है रेटिना के आगे बनता है। समझ में आ गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्लियर कीजिए, रेटिना के पीछे दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। किसका, उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। जो चश्मा होता है ना, उसमें कौन सा लेंस प्रयोग होता है, तो उत्तल लेंस। तो दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए याद रखिएगा अवतल लेंस। कौन सा लेंस, अवतल लेंस प्रयोग करते हैं, अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। समझ में आ गया ना। तो ये जितने भी पॉइंट बताए हैं आप इन पॉइंटों का एकदम क्लियर कर लीजिए, ठीक है। ये पेपर में बहुत पूछता है। देखिए आपका अगला नंबर जो तीसरा नंबर का सवाल है क्या है, देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, तीसरा नंबर का देखिए यहाँ पे है कि अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है, यानी कि अभिनेत्र लेंस है उसमें जो फोकस दूरी होता है उसको किसके द्वारा परिवर्तन किया जाता है? पुतली के द्वारा किया जाता है या दृष्टिपटल के द्वारा या पक्षमाभी के द्वारा या परितारिका के द्वारा। तो अभिनेत्र लेंस की जो फोकस दूरी है उसे आप पक्षमाभी के द्वारा परिवर्तन होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा याद रखिएगा कि जो सामान्य नेत्र के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है रेटिना पे बनता है या दृष्टिपटल दोनों पे बनता है। रेटिना और दृष्टिपटल पे क्या होता है आपका प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। चौथा नंबर के देखिए सवाल क्या है आपका कि निकट दृष्टि दोष का निवारण करेंगे, यानी निकट दृष्टि दोष का निवारण किस तरह करेंगे? अवतल, उत्तल लेंस के द्वारा करेंगे, अवतल दर्पण के द्वारा करेंगे, अवतल लेंस के द्वारा करेंगे या उत्तल दर्पण के द्वारा। देखिए निकट दृष्टि दोष हो चाहे दूर दृष्टि दोष हो या किसी प्रकार का दोष हो उसमें दर्पण का प्रयोग नहीं करते, तो ये ऑप्शन तो एकदम गलत हो जाएगा, इसको तुरंत निकाल दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए निकट दृष्टि दोष निवारण कैसे करेंगे, तो उसमें आप जो प्रयोग करते हैं तो अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। अभी आपको बताया है कि निकट दृष्टि दोष को दूर करना है तो अवतल लेंस का प्रयोग करेंगे, और दूर दृष्टि दोष को दूर करना है तो किसका प्रयोग करेंगे आप, उत्तल लेंस का, ठीक है। दोनों प्रश्नों को आप क्लियर कर लीजिए। अगला पांचवा नंबर का सवाल देखिए क्या है आपका कि प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, ठीक है। प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम कहाँ पे होता है? लाल में होगा, हरा में होगा, बैगनी में होगा या नीला में होगा? देखिए यहाँ प्रकाश का प्रकीर्णन जो होता है सबसे कम जो होता है लाल रंग का होता है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए क्लियर कीजिए अपने डाउट को। देखिए आपका प्रकाश का प्रकीर्णन जो सबसे कम तो लाल में होता है, लेकिन पूछता है कि सबसे अधिक किस में होगा, तो बैगनी रंग में, ठीक है। इसके अलावा आपसे पेपर में पूछता है विचलन के बारे में, विचलन एक शब्द पूछता है विचलन और एक शब्द पूछता है अपवर्तनांक। क्या पूछता है? अपवर्तनांक, ये दो शब्द। तो देखिए आप यहाँ क्लियर कीजिए। देखिए प्रकीर्णन, विचलन और अपवर्तनांक सबसे अधिक बैगनी रंग का होता है, और सबसे कम कहेगा तो प्रकीर्णन को कम कहे या विचलन को कम कहे या अपवर्तनांक को, ये तीनों लाल रंग का सबसे कम होता है, सबसे अधिक बैगनी का, सबसे कम लाल का, ठीक है। चलिए अब देखिए छठवां नंबर का सवाल देखिए यहाँ पे छठवां नंबर के क्या है, यहाँ पे अब रसायन विज्ञान के जो सवाल है इंपॉर्टेंट वो आपके लिए है। देखिए एक विलयन का जो पीएच मान है कितना है, पाँच है, तो यह विलयन होगा। अब ऑप्शन है अम्ल होगा, क्षार होगा, उदासीन होगा या कोई नहीं होगा, ठीक है। इसमें से आपको बताना है। देखिए इसके डाउट को एकदम क्लियर करते हैं। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, देखिए यहाँ पे आपको पीएच मान पूछता है ना, देखिए जीरो से लेके जीरो होता है एक दो इस तरह लेके सात होता है, सात से आठ नौ दस करके चौदह तक होता है पीएच मान, ठीक है। ये पीएच मान है, अब ध्यान दीजिएगा। देखिए सात जब रहेगा तो ये पीएच मान किसी का सात है ना, तो ये क्या होगा, उदासीन होता है। क्या होता है, उदासीन। उदासीन कहेंगे या इसे शुद्ध जल का पीएच मान पूछता है ना, शुद्ध जल का पीएच देखिए सात, जो पीएच मान यदि सात है आपका तो होगा शुद्ध जल होगा या उदासीन होगा। अब देखिए सात से कम इधर आएंगे, सात से कम आएंगे ये होता है अम्ल। क्या ऐसा होता है, अम्ल होता है इसका, ठीक है। यदि पीएच मान सात से अधिक होता है, इधर आता है, तो उस समय आपका क्या होता है, क्षार होता है। समझ में आ गया होगा, डाउट क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे क्या पूछा है कि जिसका पीएच मान क्या है, पाँच है, तो पाँच है तो सात से कम होगा, तो कैसा होगा, अम्ल होगा ना। यहाँ पे ऑप्शन देखिए अम्ल, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी डाउट क्लियर कर लीजिए यहीं पे। अब देखिए अगला प्रश्न, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की जस्ता चूर्ण से अभिक्रिया से गैस निकलती है, यानी कौन सी गैस निकलती है, ठीक है। देखिए यहाँ सल्फ्यूरिक अम्ल के जस्ता से क्रिया कराता है, जैसे देखिए सल्फ्यूरिक अम्ल मतलब होता है H two S O four, इसको भी याद रखिएगा। सल्फ्यूरिक अम्ल का फार्मूला क्या होता है, H two S O four होता है। जस्ता मतलब जिंक, इससे ये अभिक्रिया कराया जाएगा तो जेड एन क्या हो जाएगा, Z N S O four के साथ आता है तो जिंक सल्फेट बनता है, प्लस एच टू ये हाइड्रोजन क्या होता है, गैस बाहर निकल जाता है। तो इसमें कौन सी गैस बाहर निकला है, हाइड्रोजन। इसमें ऑप्शन देखिए तो पहले वाला ही ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आठवां नंबर का सवाल, इस प्रश्न को तो याद रखिएगा कि कैल्शियम फास्फेट का सूत्र होता है, कैल्शियम फास्फेट का सूत्र क्या होगा। ऑप्शन है C A P O four P O three twice, C A P O four, C A three P O four twice और C A P two O four होता है। कैल्शियम फास्फेट का याद रखिएगा C A three P O four twice होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। तो आठवां का आपका नंबर कौन सा सही है, सी वाला, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए नौ नंबर का सवाल क्या है, कौन दवा अपच को ठीक करने के लिए प्रयुक्त होता है। अपच यदि आपके पेट में हो गया तो उसको ठीक करने के लिए कौन सा दवा प्रयोग करते हैं, एंटीबायोटिक होता है या एनालाइज एनाल्जेसिक होता है या एंटासिड होता है, एंटीसेप्टिक होता है। तो क्या होता है, एंटासिड होता है। क्या होता है, एंटासिड, ठीक है। इसे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ठीक है। अपच, पेट में अपच हो गया, भोजन अपच है तो उसको दूर करने के लिए एंटासिड का प्रयोग करते हैं, जिसे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए दसवां नंबर का, दस माइनस सिक्स मोल, यम का मतलब यहाँ पे मोल है, एच सी एल मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल विलयन का पीएच मान होगा, यानी दस माइनस सिक्स या मोल या सी एल का पीएच मान क्या होगा। तो देखिए जब इस प्रकार से आपको सवाल मिले और इसमें पूछे पीएच मान, तो आपको इस सवाल को लगाने की ज़रूरत नहीं है। जो यहाँ पे आपका घात रहेगा ना, जैसे माइनस छः घात है तो यहाँ पे यदि माइनस में घात रहेगा तो इसका आंसर हमेशा प्लस में वही अंक होगा। जैसे छः है तो इसका छः ही होगा, तो इसका पीएच मान क्या होगा, प्लस छः होगा, ठीक है। इसको बिना लगाए भी आप आंसर निकाल सकते थे। तो देखिए प्लस छः ये है तो इसका ऑप्शन ये वाला सही होगा। यहाँ पे ऑप्शन ये वाला मत लगाइए, गलत होता है, ठीक है। इसका पीएच मान क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अब ग्यारहवां नंबर का देखिए, यहाँ से जीव विज्ञान के प्रश्न स्टार्ट होते हैं। देखिए क्या है जीव विज्ञान में कि मनुष्य के मस्तिष्क में पाई जाने वाली अंतःस्रावी ग्रंथि है। ठीक है, यहाँ पे अंतःस्रावी ग्रंथि पूछा है कि मनुष्य के मस्तिष्क में पाए जाने वाली अंति अंतः अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सा है? तो आपका है पीयूष ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि है? पीयूष ग्रंथि। इसे पिट्यूटरी ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। क्या जाना जाता है? पीयूष ग्रंथि को पिट्यूटरी ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो मनुष्य के मस्तिष्क में पाए जाने वाली जो अंतःग्रंथि है कौन सी है? पीयूष ग्रंथि। इसे मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जानते हैं। देखिए इसे किस किस नाम से जानते हैं? एक पिट्यूटरी ग्रंथि, पिट्यूटरी पिट्यूटरी ग्रंथि के नाम से, या इसे मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं, मास्टर ग्रंथि। ठीक, तो मास्टर ग्रंथि और पिट्यूटरी ग्रंथि किसे कहते हैं? पीयूष ग्रंथि को ही कहते हैं। अगला सवाल देखिए, बारहवां नंबर का कौन सा सवाल है आपका कि कौन सा एक केवल जंतुओं में पाई जाती है। ठीक है, यहाँ पे बताना है कि जो केवल इसमें से बताना है कि कौन जंतु में पाया जाता है। ठीक है, तो श्वसन, तंत्रिका तंत्र, हार्मोन, वृद्धि। देखिए ये श्वसन जो होता है आपका पेड़ पौधे में भी होता है और जंतुओं में भी होता है। हार्मोन जो होता है पेड़ पौधे जंतु दोनों में होता है। वृद्धि जंतुओं में भी होता है, पेड़ पौधों में भी वृद्धि होता है, लेकिन तंत्रिका तंत्र जो होता है केवल जंतुओं में पाया जाता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही होगा। अगला सवाल तेरहवां नंबर का देखिए, मस्तिष्क उत्तरदायी है, यानी कि आपका जो दिमाग है किसके लिए उत्तरदायी है? तो सोच, दिमाग से आप सोचते भी हैं तो सोचने के लिए भी उत्तरदायी है। हृदय का स्पंदन होता है मस्तिष्क से पता चल जाता है। शरीर का संतुलन भी मस्तिष्क के द्वारा होता है। तो यह मस्तिष्क उत्तरदायी किसके लिए है? तो सोचने के लिए भी है, हृदय स्पंद के लिए भी है, शरीर के संतुलन के लिए भी है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? सही हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे चौदह नंबर का सवाल देखिए, चौदहवां क्या है? मादा लिंग हार्मोन कहलाता है, यानी मादा देखिए, ठीक है, जो औरतें होती हैं या मादा होती हैं उसमें जो लिंग है उसकी हार्मोन कहलाता है। तो एंड्रोजन कहेंगे, इंसुलिन कहेंगे, एस्ट्रोजन कहेंगे या कोई नहीं। इसे याद रखिएगा कि मादा लिंग हार्मोन कहलाता है तो क्या कहलाता है? एस्ट्रोजन कहलाता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? मादा लिंग हार्मोन कहलाता है तो क्या कहलाता है? एस्ट्रोजन कहलाता है। ठीक है, अगला देखिए पंद्रहवां नंबर का सवाल क्या है आपका कि कौन सा पादप हार्मोन है, यानी पादप मतलब पेड़ पौधे में पाए जाने वाला हार्मोन कौन सा है? इंसुलिन, थायरॉक्सिन, एस्ट्रोजन, साइटोकाइनिन। तो देखिए एस्ट्रोजन तो अभी पढ़े हैं कि मादा लिंग के एक प्रकार का हार्मोन है। इंसुलिन जीव जंतुओं में पाया जाता है, थायरॉक्सिन या जीव जंतुओं में पाया जाता है। यहाँ पे पेड़ पौधों यानी पादप में पाया जाने वाला हार्मोन कौन सा था? पादप में पाया जाने वाला हार्मोन साइटोकाइनिन है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला सवाल देखिए जो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि कौन सी ग्रंथि बही एवं अंतःस्रावी यानी बाहर भी और अंतःस्रावी दोनों होता है, बही ग्रंथि और अंतःस्रावी दोनों ग्रंथियां कौन सी है? तो अग्न्याशय, पिट्यूटरी, थाइमी, थाइमस और थायराइड। तो देखिए पिट्यूटरी ग्रंथि के बारे में अभी पढ़े हैं कि अंतःस्रावी ग्रंथि है, ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन तो सही नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे याद रखिएगा जो बही और अंतःस्रावी दो ग्रंथियाँ होती है वो कौन सी होती है, ये होता है आपका अग्न्याशय। अग्न्याशय ग्रंथि जो होता है बही ग्रंथि और अंत अंतःस्रावी ग्रंथि दोनों होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको बार बार बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाने वाले सोलह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं। इसी तरह प्रत्येक सब्जेक्ट के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको हल करा रहे हैं, तो आप सभी क्वेश्चनों को आप देख के उसको हल किया कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।